Hello friends, welcome back to my channel master crafter. Friends, आज के वीडियो में हम पफ वाली लॉन्ग स्लीव्स बनाएंगे जिसमें कफ रहेगा। इसकी स्लीव्स में नेट की बना रही हूँ जो बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। इसके लिए ये मैंने blouse पीस लिया है और ये मैंने नेट ली है और ये हमारा लाइनिंग का पीस है। ये मैंने लाइनिंग पीस पर 34 साइज़ के blouse की ड्राइंग की है। इसकी लेंथ मैंने साढ़े सोलह इंच रखी है और इसका जो बैक पार्ट है उस पर मैंने एक इंच कम रखा है। इसका जो नेक है वो साढ़े तीन इंच पर है और जो शोल्डर है वो सेवन इंच और वन इंच मैंने रिड्यूस किया है। फ्रंट नेक की जो लेंथ है साढ़े छः इंच है और आर्म होल सात इंच पर और इसको मैंने थर्टी फोर साइज़ का बनाया है तो फोर पार्ट लेंगे और मार्जिन रहेगा बाकी। और इसका बस्ट पॉइंट टेन इंचज़ पर, यहाँ से मैंने साढ़े चार इंच लिया है और नीचे से साढ़े तीन इंच पर। इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। मैंने इसकी कटिंग कर ली है और ये जो बैक पार्ट है इस पर नेक की लेंथ मैंने एट इंच रखी है। तो ये हमारी लाइनिंग पीस पर कटिंग हो गई है। अब हम इसको मेन फैब्रिक पर करेंगे। तो ये हमारी मेन फैब्रिक पर भी इसकी कटिंग हो गई है। अब हम इसको रेडी कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट रेडी करेंगे। इस तरीके से मेन फैब्रिक को सीधा रखेंगे, उसके ऊपर लाइनिंग पीस को रखेंगे। हमें नीचे और नेक पर सिलाई लगानी है, इसके बाद इसको पलट देना है। और ये हमारा फ्रंट पार्ट है, इसको भी हमें नेक पर सिलाई लगाना है और पलट लेना है। और इसके बाद ये दोनों साइड के पार्ट हैं। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है, इनको पलट लिया है और चारों तरफ से भी सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें पीछे डाट लगाएंगे और इन दोनों पार्टों को हम स्टिच कर लेंगे। तो ये दोनों पार्ट मैंने रेडी कर लिए हैं, ये बैक पार्ट और ये फ्रंट पार्ट, और नीचे मैंने इसको फोल्ड भी कर दिया है। अब हम दोनों पार्ट के शोल्डर ज्वाइंट कर लेते हैं। इस तरीके से इसको इसके ऊपर रखेंगे और शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये मैंने शोल्डर ज्वाइंट कर दिए हैं। तो अब हम इसकी स्लीव्स बनाएंगे जो हम नेट के फैब्रिक की बना रहे हैं। तो स्लीव्स हमें इस तरीके से बनानी है। ये जो बलून शेप में है इसको हम नेट का रखेंगे और नीचे जो कफ है उसको हम मेन फैब्रिक का रखेंगे। तो इसकी जो फुल लेंथ रहेगी ट्वेंटी टू इंचेस रहेगी। इसमें फोर इंच का ये कफ आएगा और यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है वो एटीन इंचेस रहेगी। तो इसकी टोटल ट्वेंटी टू इंचेस हो जाएगी लेंथ। तो अब हम ये नेट की कटिंग कर लेते हैं। ये हमारा नेट का फैब्रिक है, इसको हम ओपन कर लेते हैं।
और इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे। तो फोर फोल्ड करने के बाद इसकी लंबाई और चौड़ाई देख लेते हैं। तो इसकी चौड़ाई मैंने पंद्रह इंच ली है। ये जो नेट की लेंथ रहेगी ये हमें अठारह इंच रेडी चाहिए है। तो सबसे पहले हमें ऊपर पफ के लिए टू इंच एक्स्ट्रा रखना है, तो हम टू इंच पर मार्क कर लेंगे। यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसके बाद हम नीचे मार्क करेंगे। तो ये टू इंच मैंने छोड़ दिया है। इसके बाद हम अठारह इंच पर मार्क करेंगे। इस पर भी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। और अब हम सिलाई के लिए एक्स्ट्रा लेंगे। तो सिलाई के लिए मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो अब हम इसकी फुल लेंथ देख लेते हैं। फुल की लेंथ इक्कीस इंच आ रही है। तो इक्कीस इंच इसकी फुल लेंथ आ रही है। अब हम स्लीव्स ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ से हमें इस तरीके से सिक्स इंच पर मार्क करना है और नीचे भी सिक्स इंच पर मार्क करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम सिक्स इंच तक की प्लेट देंगे। तो ये फैब्रिक हमें ऐसा रखना है आगे की तरफ, जिस साइड हमारा फोल्डेड साइड है। और अब हम इस लाइन से स्लीव की ड्राइंग करेंगे। तो यहाँ से हम जिस तरीके से नॉर्मल स्लीव बनाते हैं उसी तरीके से थ्री इंच पर इसका कैप रहेगा और यहाँ से भी ये थ्री इंच रहेगा। लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से एक बॉक्स बना के। और अब हम आर्म होल का शेप बनाएंगे। तो सेवन इंच पर हमारा आर्म होल रहेगा और ये हमारा मार्जिन है। तो यहाँ से हम इसको मिला देंगे। टू इंच छोड़ने के बाद मैंने इसकी ड्राइंग की है। अब हम जो हमने ऊपर छोड़ा हुआ है यहाँ से हम इसको मिला देंगे।
इस तरीके से टू इंच छोड़ने पर इसका पफ बहुत ही अच्छा आता है। और अब हम नीचे इसकी मार्किंग कर लेंगे। ये मेरा सेवन इंच आ रहा है, तो इसका हम डबल करेंगे, चौदह इंच इस पर मार्क करेंगे क्योंकि हम नीचे भी प्लेट्स बनाएंगे। अब इसको मिला देंगे और अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो ये हमारी स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है। सेंटर पर हम कट लगा लेंगे। इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हम प्लेट्स बनाएंगे और नीचे भी हम इसमें प्लेट्स लगाएंगे। इसके बाद हम नीचे जो हम कफ लगाएंगे उसके लिए फैब्रिक कट कर लेते हैं। तो ये हमारा मेन फैब्रिक है, इसका हम कफ लगाएंगे। तो इस फैब्रिक में मैं कोई लाइनिंग पीस नहीं लगा रही हूँ क्योंकि हम इसी को फोल्ड करेंगे। ये जो कफ हम बना रहे हैं इसमें हम कोई भी बटन नहीं लगाएंगे। इसको हमें सीधी सिलाई लगाना है। इसको मैंने साढ़े नौ इंच पर लिया है। इसकी लंबाई साढ़े नौ इंच है और ये टू पीस में है। और इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो ये फोल्ड करने के बाद मैंने इसको फाइव इंच रखा है। इसकी प्लेट्स मैं पहले से नहीं लगा रही हूँ, इसको मैं blouse पर अटैच कर लूँगी। उसके बाद इसको साथ में प्लेट्स लगाऊंगी। जो हमारा शोल्डर है वहाँ से दोनों तरफ ढाई ढाई इंच पर मार्क करेंगे। यहाँ से हमें यहाँ पर हमें प्लेट्स देनी है। तो सबसे पहले हम स्लीव्स पर फ्रंट की शेप लगा लेंगे। इसके बाद हम इसको blouse पर अटैच करेंगे। तो इस तरीके से हम दोनों स्लीव्स इसके सामने रखेंगे और अब हम इसको इसके ऊपर पलट देंगे और यहाँ से हम इस कॉर्नर से इस निशान तक इसको स्टिच कर लेंगे।
या आप पहले इसे पिनअप भी कर सकते हैं। और सेंटर का हम ये पार्ट छोड़ देंगे और इस कॉर्नर से यहाँ से इस निशान तक यहाँ पर भी स्टिच कर लेंगे और बीच में जो फैब्रिक हमारा बचेगा उसकी हम प्लेट्स बनाएंगे। इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी करेंगे, इसको भी पलट लेंगे। ये मैंने इसको पिनअप कर दिया है और इसके बाद हम सेंटर में इसकी प्लेट्स बनाएंगे। तो प्लेट्स आपको अपने हिसाब से रखनी है, आप हाफ हाफ इंच की भी दे सकते हैं या एक एक इंच की भी। निशान हमने पहले से लगा लिए हैं कहाँ तक हमें प्लेट्स रखनी है। तो इस तरीके से हम इसको बना लेंगे और पिनअप कर लेंगे और फिर हम इस पर सिलाई लगा देंगे। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है और सेंटर में ये प्लेट्स बहुत ही अच्छी आई हैं। ये नेट का फैब्रिक है इसलिए इसका पफ बहुत ही अच्छा आएगा। और अब हम नीचे भी प्लेट्स लगाएंगे। प्लेट्स लगाते टाइम हमें दोनों तरफ मार्जिन के लिए छोड़ देना है और उसके बाद हम इसमें अटैच करेंगे। ये मैंने इस पर प्लेट्स लगा दी हैं और दोनों तरफ मैंने एक एक इंच छोड़ भी दिया है सिलाई के लिए। ये मैंने दोनों स्लीव्स पर प्लेट्स लगा दी हैं। अब हम इसको कप पर अटैच करेंगे। तो कप को हमें इस तरीके से अटैच करना है। स्लीव्स को हम सीधा रखेंगे और इसके ऊपर इस तरीके से ये फैब्रिक को हम पलट कर रखेंगे और इसके किनारे से सिलाई लगा देंगे दोनों स्लीव्स पर। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है दोनों तरफ। और अब हम इस तरीके से इसको सीधा करेंगे और इसी फैब्रिक को हम हाफ इंच मोड़ते हुए इसके ऊपर पलट देंगे, जिससे ये मार्जिन भी छुप जाएगा इस तरीके से। और इसके ऊपर से भी हम सिलाई लगा लेंगे।
पहले हम इसको पिन अप कर लेंगे, इसके बाद हम इसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है और इसमें अब कोई भी मार्जिन नहीं दिख रहा है। तो अब हम blouse में फिटिंग लगाएंगे। तो इसमें मैं सिर्फ एक तरफ सिलाई लगाऊंगी और दूसरी तरफ मैं इसमें ज़िप अटैच कर रही हूँ। तो इस तरीके से इसको पलट कर रखेंगे, ऊपर से लेके नीचे तक हम इसको सिलाई लगा देंगे। और ये जो दूसरी तरफ है, है यहाँ तक हम इस पर सिलाई लगाएंगे। यहाँ से हमें सिलाई लगानी है और नीचे हम ज़िप लगाएंगे। इस निशान के नीचे हम ज़िप लगाएंगे। तो ज़िप आप पहले से भी लगा सकते हैं और या आप एक साइड सिलाई लगा के भी लगा सकते हैं। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। तो इस तरीके से हम इसको पिन की हेल्प से फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर ज़िप अटैच कर लेंगे। तो blouse को हम सीधा कर लेते हैं। ये इस तरीके से आएगा। यहाँ पर हमें ज़िप अटैच करनी है। तो इस तरीके से हम इसको खोल के रखेंगे। ज़िप को हम सीधा रखेंगे। blouse भी हमें सीधा रखना है और ज़िप को भी हमें सीधा रखना है, लेकिन ये ज़िपर है ये नीचे की तरफ होना चाहिए। और इसके किनारे से हम इस तरीके से दोनों तरफ सिलाई लगाएंगे और ये जो नीचे की एक्स्ट्रा ज़िप है इसको हम फोल्ड कर लेंगे, एक्स्ट्रा ज़िप को कट कर देंगे। तो ये मैंने इस पर ज़िप अटैच कर दी है और इसको हम अंदर फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारे blouse का फाइनल लुक है और ये बहुत ही प्रिटी लग रहा है। पहनने पर इसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल master crafter को। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।